आरवी लोकसभा के पहले सतर में जब रास्टपती, द्रोपदी, मुर्मू के अभिभाशन के उपर चर्चा होनी थी, उस समय राहुल गांधी ने शिव जी की तस्वीर को हाथ पे लेकर जिस तरह से अभय मुत्रा का जिक्र किया था, उनकी वो स्पीच भी बहुत जादा वा गांधी ने किस तरह से चक्रवियू को सरकार, वित्तमंत्री और बजट से कोरिलेट किया है, आपको भी एक बर जरूर सुनना चाहिए पता लगा कि चक्रवियू का एक दूसरा नाम होता है, पद्मवियू, मतलब लोटस फर्मिशन, तो जो चक्रवियू होता है स्पीकर सर, वो लोटस के शेप में होता है, कमल के फूल के शेप में होता है, 21 सदी में सर, एक नया चक्रवियू तियार हुआ है, स्पीकर सर, वो अभी मन्यू को चक्रवियू में फसाया गया तब वो ही हिंदुस्तान के साथ किया गया है हिंदुस्तान के युवाओं के साथ हिंदुस्तान के किसानों के साथ हमारी माताओं भेनों के साथ स्मॉल बिजनेस के साथ मीडियम साइज बिजनेस के साथ सर अभी मन्यू को छे लो राज भी चखरिविए के भीच में छेह लोग है. क्थि आजरे उस टाइम छेह कंट्रोल नियुक है, लिए भी में छेह कं छेह कंट्रोल करे हैं. चखरिविए को नारेंद्र मोदी ये, अमिट चाल जी, मोहन भगवत जी, अजीद दोवाजी अंबानी और अधानी जी तूर पर रहे हैं So, one element of the Chakraviu is coming from the concentration of financial power. The second element, sir, मैं बजट को एक्सेंट कर रहा हूं, sir. The second element is the institutions, the agencies, CBI, ED, income tax department of this nation and the third is the political executive. It's because, sir, these three together are at the heart of the Chakraviu and they have devastated this country. It's because, sir, my expectation was that this budget would weaken the power of this Chakraviu. This budget would help the farmers of this country, the youth of this country, would help the laborers, the small businesses of this country. पहला काम इस चक्रवी ने क्या क्या किया? जो हिंदुस्तान को रोजगार देते हैं, small and medium businesses हैं, जो करोणों युवाओं को रोजगार देते थे, उपर इस चक्रवीu ने आक्रमन किया. कैसे किया? नोट बंधी, GST और Tax Terrorism. आप लोग आत्मकवाद की बात करते हो, पूरे देश में, पूरे देश में अगर कोई भी व्यक्ति, छोटा बिजनस चलाता है, तो रात को उसको फोन कॉल आता है, इंकम टैक्स डिपार्टमन से, GST से, और टैक्स टेरिजम का वो शिकार होता है. इस टैक्स टेरिजम को रोकने के लिए बजट में आपने कुछ नहीं किया है. फाइनांस मिनिस्टर बैठी है, अब युवाओं के लिए आपने क्या किया? और 99% जो हमारे युवाओं हैं, उनको इस इंटर्णशिप प्रोग्राम से कुछ लेना देना ने, कोई फाइदा नहीं होने वाला है. तो आपने पहले टांग तोड़ दी और उसके उपर आप बैंडेट लगाने की कोशिश कर रहे हैं. पेन मुद्धा आज युवाओं का एक्जैम पेपर लिख हैं. जहां भी हम जाते हैं, आपने बेरोजगारी का चक्रव्यू बना दिया इनके लिए, और जहां भी हम जाते हैं, वो कहते हैं, बेरोजगारी है, मगर पेपर लिख भी होता है. तो आपने एक साइट पेपर लीग चक्र वियू दूसरी साइट बेरोजगारी चक्र वियू पेपर लीग मैं आपको बताता हूँ दस साल में सतर बार हुआ अगर आप जानना चाहते हूँ पेपर लीग के बारे में फाइनांस मिनिस्टर ने बजट में एक शब्द ही कहा है उल्टा जो एजुकेशन बजट में पैसा देना चाहिए था वो आपने बीस साल में सबसे कम पैसा दिया है 2.5% और बजट इस गॉन दूसरी तरफ पहली बार सेना के जवानों को आपने अगनीवीर के चक्रवियू में फसाया इस बजट में अगनीवीरों के पेंशन के लिए एक रुपिया नहीं है आप अपने आपको देशबग कहते हो मगर जब अगनीवीरों की मदद करने की बात आती है जवानों को पैसा देने की बात आती है तो बजट में आपको एक रुपिया नहीं दिखाई देता उनकी पेंशन के लिए एक रुपिया आपने नहीं दिया उनको आपने अगनीवीर के चक्रवियू में फसाया जो अंदाता है वो चक्रवियू से निकलने के लिए आपके चक्रवियू से निकलने के लिए जो आपने बनाया तीन काले कानून जबीन अधिकरन बिल को आपने कमजोर किया उनको आप सही दाम नहीं देते हो इस चक्रवियू से निकलने के लिए उन्होंने आप से सिर्फ एक चीज मांगी है दो चीजे नहीं मांगी है, सिर्फ एक चीज मांगी है उन्होंने कहा है कि हमें legal guaranteed MSP दे रहे हैं आपने उनको border पर बंद कर दिया, रोक दिया, आज तक road बंद है आप उनसे बात करने को त्यार नहीं है, वो यहां आए मुझसे मिलने आए आप उनको अंदर नहीं आने दे रहे हैं मैं आपको fact बताता हूँ, फिर आप मुझे correct कर दीजे सुर्ट Because sir, sir, हुआ क्या, वहाँ पे sir, मुझसे मिलने एक farmer का delegation आया मुझे बताया गया कि farmer के delegation को अंदर नहीं आने देंगे मैं उनसे मिलने जब गया, तब उनको अंदर आने गिरिया गया था Sir, यह fact है sir, अब पता नहीं कोई miscommunication हुआ, वो अलग बात है But fact यह है कि जब मैं मीडिया के साथ वहाँ गया तब गर्वाजे Parliament के संसत के उनके लिए खुले, उससे पहले वो बंद थे और यह आप उनसे भी पूछ लीजे साथ प्लेइस सदन में मानिस सदश्य के लावा दूसरा कोई वेक्ती बाइट नहीं दे सकता और आपकी मुझदगी मुनों बाइट दी, यह किलेर करना चाहता हूँ सर यह टेक्निक एलिटी है, सर यह मुझे मालूम नहीं थे जो अंदाता है, जो सरकार से सिर्फ एक चीज़ मांग रहा है लीगल गैरंटीड मेंस पी हमें लगता था कि यह कोई बड़ा काम नहीं है, यह इतना बड़ा काम नहीं है हमें लगता था कि अगर सरकार बजट में इस बजट में इसका प्रोविजिन कर देती, तो जो हमारे किसान है जो चक्रवियू में आपके चक्रवियू में फसे हैं वो निकल पाते हैं यह हमारी थिंकिंग थी मगर मगर आपने नहीं किया तो मैं यहां इंडिया गडबंधन के तरफ से गैरंटी देता हूं कि हम यह काम करके दिखा देंगे जो आपने अपने बजट में नहीं किया, वो मैं हिंदुस्तान के सब किसानों से कहना चाहता हूँ, Guaranteed Legal MSP, हम इस सदन में पास करके आपको देंगे.